दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देख ही चुका होगा, तो ये चीज़ें करने के लिए हमको तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ने वाली है। पहला जियो ऐप की, दूसरा जियो का mobile number होना चाहिए और तीसरा ओटीपी। ये तीनों चीज़ों का यूज करके आज हम ये इंफॉर्मेशन जानेंगे। दोस्तों, इस मेथड से आपने जिसका भी mobile number ऐड किया होगा, उसने कब कॉल किया, किसको कॉल किया, कितने टाइम पे किया है और कितने मिनट बाद किया है, किस नंबर पे किया है, ये सारी की सारी चीज़ें आपको पता चल जाएंगी। और यही नहीं, आप पिछले छः महीने तक की उसकी हिस्ट्री देख सकते हैं बिल्कुल फ्री में कि उसने कहाँ कहाँ कॉल किया, किस नंबर पे किया, कितने मिनट का किया। और एसएमएस देख सकते हैं कि कब किया, किसको एसएमएस किया, डाटा देख सकते हैं कि इसने कब डाटा यूज़ किया, कितने टाइम पे कितना डाटा यूज़ किया। तो दोस्तों, अगर आप एक मेल हैं तो इस वीडियो को अपने पिताजी, गर्लफ्रेंड जी और बीबी जी से बचा के ही रखिएगा। और अगर आप एक फीमेल हैं तो इस वीडियो को अपने पिताजी, बॉयफ्रेंड जी और पति जी से बचा के ही रखिएगा। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में मैं आप लोगों को जो जानकारी बताने जा रहा हूं उसका आप बिल्कुल भी मिसयूज नहीं करेंगे। जहां पर उसकी इम्पोर्टेंस होगी वहीं पर आप उसको यूज करेंगे। इसमें मैं कोई हैक वगैरह नहीं बताऊंगा, इसमें jio app का ही एक फीचर्स है वही मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो दोस्तों, अगर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो के देखने के बाद आप प्लेलिस्ट जरूर देखिएगा। तो आइए देखते हैं कि ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन हम कैसे प्राप्त कर लेंगे। उसके लिए चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे।
तो भाई jio app को कर लेते हैं ओपन, चलते हैं जो मोबाइल वाले ऑप्शन दिख रहा है उस पर कर देते हैं टच। उसके बाद यहाँ पर नंबर के बगल में ट्रू ट्रू फाइव जी है, प्रीपेड फाइव जी, फाइव जी उसके बगल में स्विच अकाउंट लिखा हुआ है, उस पर कर देते हैं टच। उसके बाद यहाँ पर नीचे देखिए लिंक न्यू अकाउंट है, उस पर कर देते हैं टच। देन यहाँ पर मोबाइल वाला बना है, मोबाइल है, उस पर कर देते हैं टच नीचे साइड पे। यहाँ पर वो नंबर डाल देते हैं जिसकी हमको डिटेल जाननी है, जिसके कॉल वगैरह की डिटेल, एसएमएस की, डेटा की यूजेस, सारी की सारी डिटेल हम इससे जान सकते हैं। तो वो नंबर हम यहाँ पर डाल देते हैं। नंबर डालने के बाद जनरेट ओटीपी पर टच कर देते हैं। ओटीपी आएगा, जो हमने अभी यहाँ पर mobile number डाला है उस नंबर पे ओटीपी आएगा। उस नंबर उसको ओटीपी को हम लोग देख लेते हैं और यहाँ पर डाल देते हैं। जैसे ओटीपी डालते हैं ये ऑटोमेटिक ही सब प्रोसेस हो जाएगी। यहाँ पर लिखा हुआ है अकाउंट एडिट सक्सेसफुली, ओके पर क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पर ऐसे आ जाता है। हमने जो नंबर अभी किया है जिसका डिटेल जानना है उसको कर लेते हैं सेलेक्ट। तो इस तरीके से यहाँ पर आ जाता है। अब यहाँ पर मैं आपको तीन जगह से बताऊंगा जहाँ से आप इस नंबर के details, SMS, call data, कितने बजे फ़ोन आया, कब आया, कब मैसेज गया, कब नहीं, ये सारी details आप अब इस नंबर की जान सकते हैं। इसको स्क्रॉल करते हैं, यहाँ पर स्टेटमेंट है, यहाँ से हम लोग जान सकते हैं। और स्क्रॉल करते हैं, ये है यूजेज details है, इस पर क्लिक करते हैं, जैसे टच करते हैं तो इस तरीके से आ जाता है। कॉल्स वाले पे टच करेंगे तो कॉल्स की सारी details आ जाएंगी कि कब किया है, क्या किया है, कैसे किया है, कितने बजे कितने मिनट बात हुई है, सारी details यहाँ पर बता देगा। एसएमएस वाले पे टच करते हैं तो अभी मैंने एसएमएस नहीं किया है तो वहाँ से कोई एसएमएस यहाँ पर नहीं दिखा रहा है। अब मैं आपको बताता हूँ एक और जगह है जहाँ से आप स्टेटमेंट देख सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे मेनू लिखा हुआ है, उस पर टच करते हैं। जैसे मेनू वाले ऑप्शन पे जाते हैं, यहाँ पर देखिए स्टेटमेंट लिखा हुआ है, स्टेटमेंट पे हम लोग टच कर देते हैं और यहाँ से हम लोग सात दिन, पंद्रह दिन, तीस दिन, यहाँ तक कि एक सौ अस्सी दिन तक की हम लोग जनरेट कर सकते हैं स्टेटमेंट। और यहाँ पर एक सौ अस्सी दिन के लेने के लिए यहाँ पर हमको कस्टम डेट्स जो है वहाँ से चूज करना पड़ेगा। अब ये आपको टोटल एक सौ अस्सी दिन की नहीं दे देगा कि आपको टोटल एक सौ अस्सी दिन की दे देगा। आप पिछले एक सौ अस्सी दिन तक की ले सकते हैं, लेकिन ये ध्यान रहे कि आप एक महीने की ले सकते हैं, किसी भी एक महीने की, एक एक महीने करके बस आप ले सकते हैं। आप ऐसा नहीं कर सकते कि पूरे एक सौ अस्सी दिन डाल देंगे तो वो यहाँ पर शो हो जाएगी। मैं आपको अभी करके दिखाऊंगा। और यहाँ पर स्टेटमेंट आप व्यू स्टेटमेंट है, ईमेल स्टेटमेंट है, तो वहाँ से दो तरीके से आप ले सकते हैं। ये मैं कस्टम डेट कभी आज, आज जैसे कि देखिए आठ जून दो हज़ार चौबीस है, ठीक है। मुझे पिछले जनवरी की स्टेटमेंट लेना है तो जनवरी की लिख देता हूँ और जनवरी के तीस जनवरी तक की लिख, लिख देता हूँ मैं, इस पे कर देता हूँ तीस जनवरी, डन। अब यहाँ पर ईमेल स्टेटमेंट है, ईमेल स्टेटमेंट यहाँ पे करते हैं और यहाँ पर ईमेल डाल देंगे तो वो जनवरी अपना ईमेल डाल के सबमिट कर देंगे तो हमारे ईमेल पे आ जाएगी। अब ऐसे तो हो गया, हम अपने पिछले छः महीने तक ही ले सकते हैं। अगर आप यहाँ पे ऐसे कर देंगे कि जैसे आठ जनवरी से और जो डेट आज तक की जैसे कि आठ जून है, तो इसमें तो बहुत तीन चार महीने छः महीने का गैप हो गया, ठीक है। तो छः महीने का नहीं निकलेगा, पिछले हम छः महीने तक का निकाल सकते हैं, लेकिन एक महीने का निकालना है। जैसे कि जनवरी, पूरी जनवरी का निकाल सकते हैं, फरवरी का निकालना है तो पूरी फरवरी का तीस दिन का निकाल सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ से मैं सात दिन वाली ये निकालता हूँ, सेवन डेज का है, व्यू स्टेटमेंट है, व्यू स्टेटमेंट पे कर देता हूँ टच।
उसके बाद इस तरीके से ऑप्शन आता है। यहाँ पर देखने के लिए हमको जैसे कि कॉल वगैरह, एसएमएस वगैरह किसको कब हुआ, कितने टाइम को हुआ, तो ये यूसेज चार्जेस हैं, उस पर हमको वो टच कर देना है। यहाँ पर वॉइस वाले पे टच करना है। देन इस तरीके से ओपन होता है। यहाँ पर हमको ये जो क्लिक here वाला ऑप्शन है, क्लिक here वाले ऑप्शन पे टच कर देना है। जैसे ही टच करते हैं तो इस तरीके से यहाँ पर नंबर ही नंबर खुल के आ जाते हैं, जो बात हुई होती है। ये यहाँ पर देखिए डेट दिया हुआ है और यहाँ पर टाइम दिया हुआ है कितने की हुई है, और यहाँ पर अमाउंट के सेक्शन में यहाँ पर देखिए एरो बना है, इस पे टच कर देते हैं। जैसे ही टच कर देते हैं इस पे तो यहाँ पर देखिए कितना सेकंड बात हुई, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, ये सारी की सारी details यहाँ पर बता देगा।
तो गाइस उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी। तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो में लाइक कमेंट करना मत भूलिएगा और हाँ प्लेलिस्ट को देखना आप मत भूलिएगा। आपको सबसे कम टाइम में इसी चैनल पर अच्छी जानकारी मिलेगी, वो भी एकदम ईजी तरीके से। तो मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गाइस बाय बाय।